ओम श्री गणेशाय नमः। आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कुंभ राशि के बारे में। आने वाले अगले तीन दिन 22 अप्रैल से लेकर 24 अप्रैल तक का समय आपके लिए कैसा रहने वाला है। दोस्तों, हमारा राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। 22 तारीख बुधवार को वैशाख मास के कृष्ण पक्ष का समय रहेगा। इसके बाद शुक्ल पक्ष प्रारंभ होगा। चलिए शुरुआत करते हैं। दोस्तों, 22 तारीख बुधवार को अमावस्या तिथि रहेगी। दिन में रेवती नक्षत्र होगा और शाम को अश्विनी नक्षत्र रहेगा। इस दिन चंद्रमा दिन में मीन राशि में और सायंकाल में मेष राशि से गोचर करेंगे। दिन के समय में बुध का नक्षत्र और शाम को केतु का नक्षत्र रहने वाला है। कुंभ राशि वालों, दिन की शुरुआत आपके लिए बहुत बेहतर होगी और यह दिन आपकी सेहत में बड़ा सुधार लाने वाला है। यह समय आपके कामों में आपको बड़ा फायदा देने वाला है। कुंभ राशि वालों, बुधवार के दिन आपको अचानक से गुप्त धन की प्राप्ति हो सकती है। बुधवार को दिन के समय में आपको अचानक से बड़ा फायदा हो सकता है, लेकिन आपको बहुत ज़्यादा जल्दबाजी करने से भी बचना चाहिए और सोच समझकर ही आप अपने कामों को अंजाम दें। इस दिन आपकी कंसंट्रेशन में बिगड़ाव आ सकता है और मन में भटकाव भी आ सकता है। आपकी कंसंट्रेशन बेहतर रहे और आप अपने कामों की तरफ ही फोकस्ड रहें, ऐसा प्रयास आपको इस दिन करना है। इस दिन आपको जल्दबाजी करने से बचना है। संतान सुख की प्राप्ति इस दिन होगी। इस दिन आपकी लव लाइफ भी खास रहेगी और पारिवारिक रिश्तों में भी मिठास आएगी। इस दिन आपको अपने व्यापार में सफलता मिलेगी और नौकरी करने वालों के लिए भी समय बेहतरीन होगा। पुराने अधूरे काम बनते हुए दिखाई देंगे। खास तौर पर दोपहर बाद का समय आपके लिए बहुत बेहतरी का है। दोस्तों, बात करें तेईस तारीख गुरुवार की, इस दिन प्रतिपदा तिथि रहेगी। दिन में अश्विनी नक्षत्र और शाम को भरणी नक्षत्र रहेगा। इस दिन चंद्रमा मेष राशि से गोचर करेंगे। दिन में केतु का नक्षत्र और शाम के समय में शुक्र का नक्षत्र रहने वाला है। कुंभ राशि वालों, इस दिन आप में जोश और उत्साह बना रहेगा और काम करने की गति बढ़ते हुए दिखाई देगी। आप अधिक मेहनत करने को तैयार रहेंगे। आपके शरीर में एक अलग सी ताकत भी बनी रहेगी।
आपकी सोच सकारात्मक होगी और एक पॉजिटिव एनर्जी को आप महसूस करेंगे। इस दिन आप खाली बैठना पसंद नहीं करेंगे और नए लोगों से मुलाकात हो सकती है, नई मित्रता ऑनलाइन भी हो सकती है। दोस्तों, ऑनलाइन काम करने वालों को अच्छी सफलता अपने बिजनेस में मिल सकती है। नए संबंध कायम होंगे और व्यापारिक गतिविधियां तेज गति से आगे बढ़ेंगी। आप अपनी नौकरी में भी आगे बढ़ते हुए दिखाई देंगे। दोस्तों, इस दिन आपके भौतिक सुख बढ़ेंगे। बात करें 24 तारीख शुक्रवार की, इस दिन द्वितीया तिथि रहेगी। दिन में भरणी नक्षत्र और शाम के समय में कृतिका नक्षत्र रहेगा। इस दिन चंद्रमा मेष राशि से गोचर करेंगे। दिन में शुक्र का नक्षत्र और शाम को सूर्य का नक्षत्र रहने वाला है। 24 तारीख का दिन आपके लिए बहुत बड़ी मात्रा में धन लाभ और कामयाबी लेकर आने वाला है। यह दिन आपके लिए बेहद खास होगा। इस दिन आपके भाग्य में वृद्धि होगी, किस्मत का साथ आपको मिलेगा, परिवार से भी मदद प्राप्त होगी, घर परिवार में सुख शांति बनेगी, घर में नया सामान भी आ सकता है, नया निवेश इस दिन किया जा सकता है और आप अपने कामों के लिए रिस्क भी ले सकते हैं। इस दिन लिए गए फैसले आपको बहुत बड़ी सफलता देने वाले हैं। कुछ पारिवारिक जिम्मेवारियां इस दिन पड़ेंगी, लेकिन आप बखूबी निभाएंगे। यह समय आप अपने काम को बहुत एंजॉय करने वाले हैं। अपने कामों में आपकी रुचि बढ़ेगी और आगे बढ़ने का प्रयास भी आपको सफल करेगा। दोस्तों का साथ भी मिलेगा और मौज मस्ती भी इस समय में होगी। आपका वैवाहिक जीवन बेहद खास रहेगा। आपके लाइफ पार्टनर की तरक्की इस दिन हो सकती है और कोई नई खुशी आपको अपने पार्टनर से मिल सकती है। इस दिन आपकी लव लाइफ बहुत खास रहेगी। विद्यार्थियों को शिक्षा में अच्छी सफलता मिलेगी और पढ़ाई लिखाई में भी आपका मन लगा रहेगा। व्यापार में बहुत अच्छा शुभ समाचार इस दिन आपको मिल सकता है। यह समय आपके कॉन्फिडेंस को बढ़ाएगा और आपके मान सम्मान को भी बढ़ाने वाला है। दोस्तों, अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगे, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और सच्चे मन से ओम श्री गणेशाय नमः जरूर लिखें।